चलिए चैप्टर का नाम एकदम new chapter, clubbing of income. और सर कितने नंबर का आएगा ये? एग्जाम में सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अक्सर ये क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम के अंदर। हम बाद में बात करेंगे कौन से प्लेस पे आएगा ये क्वेश्चन, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन छह नंबर का आएगा। सर इस चैप्टर के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ नेट टू नेट एक से सवा घंटा ध्यान देना है। आपका क्लास में ही चैप्टर रिवाइज हो जाता है, क्लास में ही तैयार हो जाता है, क्लास में ही याद हो जाता है, बस लिखने की एक बार आपको प्रैक्टिस करना है। यहाँ पे सेक्शन, वैसे लॉ कहता है income tax के भैया clubbing of income में सेक्शन साठ से लेके सेक्शन पैंसठ तक पढ़ाया जाएगा, सिक्सटी फाइव तक, लेकिन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतने पाँच सेक्शन आपको नहीं पढ़ने, बहुत लिमिटेड सेक्शन पढ़ने हैं। मैंने एक सेक्शन लिखा हुआ है, इस सेक्शन को अभी थोड़ी देर के लिए हम क्या कर देते हैं सर, इग्नोर करते हैं। पहली बात यहाँ पे जो मन में एक सवाल आता है, मेरे मेरे सवाल आता है मन में कि भाई इस चैप्टर को क्यों बनाया गया। हेड्स ऑफ इनकम तो समझ में आता है कि यहां से इनकम होगा तो पता होना चाहिए। तो जो आपका क्लबिंग है, clubbing of income, sir ये चैप्टर बना क्यों? मैंने कहा है लॉ पहले हुआ ही नहीं करता था, राजाओं के टाइम पे लॉ नहीं हुआ करता था। जैसे जैसे लोगों ने अपना दिमाग चलाया, उस गलत काम को रोकने के लिए कानून बनता गया और बनते बनते इतने ज्यादा पेजेस के कानून हो गए कि उसकी स्टडी भी करनी पड़ती है, जिसे एलएलबी करते हैं बच्चे लोग। तो सर इसके पीछे भी कोई कहानी रही होगी? बिल्कुल। इसके पीछे पहले एक बार बैकग्राउंड समझ लेते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा सर ये चैप्टर क्या है। हुआ ये कि मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं, मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स का इनकम, अगर मैं इसके इनकम की बात करूं, आप ध्यान से सुनिएगा, ये मिस्टर एक्स है, इसका सैलरी पांच लाख रुपए का है, मतलब सब कुछ करने के बाद, और हाउस प्रॉपर्टी से इनकम दो लाख रुपए का है, पांच लाख और दो लाख। मैं दोबारा सारी चीजें बताऊंगा, चिंता मत करिए, मुझे एक एग्जाम्पल पहले लेने दीजिए, तब आपको समझ में आ जाएगा। अभी मैं हैंड रेज वगैरह का डाउट नहीं ले पाऊंगा। तो <clears throat> पांच और दो सात, अब इसकी टैक्स लाइबिलिटी निकाली जाए तो सर टैक्स लाइबिलिटी इसकी देखी जाए तो टोटल सात लाख का, तो अप टू 250, लॉ कहता है अप टू 250 nil. Next 250 sir old regime करोगे न्यू, मैं ओल्ड ही लेके चलूंगा बेसिकली 5% के हिसाब से 12,500। बैलेंस सर 5 लाख का हिसाब हो गया तो बचे कितने, 2 लाख। इस पे at the rate 20 that is 40,000, यहां पे हो गया 52,500, 52,500। It's clubbing of income topic. हाँ जी बिल्कुल clubbing of income ही चल रहा है। <laughs> तो ये जो 52,500 है ये इसका टैक्स है। अब जो मिस्टर एक्स है इसकी कमाई 7 लाख रुपए है और 7 लाख रुपए में से इसे मान लेते हैं मोटा मोटा 52,000 रुपीज इसे गवर्नमेंट को टैक्स भरना है। हर साल इन सैलरी भी फिक्स रहती है लगभग और रेंटल इनकम भी फिक्स है। अब कौन व्यक्ति चाहता है कि मेरे पॉकेट से पैसे निकाल के सरकार को दे दे? कोई भी नहीं चाहता। अब इसने अपना लगाया माइंड, माइंड ये लगाया कि भाई गवर्नमेंट कहती है, पहले इसने पूरा स्टडी किया, गवर्नमेंट कहती है 5 लाख रुपए तक की इनकम पे आपका जो टैक्स होगा वो जीरो होगा। 5 लाख की इनकम पे टैक्स होगा वो कितना होगा? तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो सर 2 लाख रुपए पे मैं 50,000 रुपए का टैक्स भरना पड़ रहा है। अगर इस 2 लाख की इनकम को ही खत्म कर दिया जाए तो फिर क्या बात होगी, तो फिर हम बच सकते हैं, टैक्स नहीं देगा। तो जो आपके दिमाग में प्लानिंग चल रही है कि क्या कर सकता है ये, वही इसने किया होगा कि इस 2 लाख के इनकम को नहीं दिखाना चाहता ये। अब सर 2 लाख की इनकम को क्या करा इसने, एक्स ने, मान लेते हैं कि इसकी सिस्टर है और विडो सिस्टर है, और अपनी विडो सिस्टर के नाम पे ये इनकम दे देता है 2 लाख। नेक्स्ट ईयर जब income tax भरना हुआ ना इसको, तो एक्स ने इनकम निकाला, सैलरी पांच लाख, और इसके ऊपर टैक्स निकाला गया तो सर जीरो, सर पांच लाख पे ढाई लाख नील, एटी सेवन ए भी मैंने ले लिया इसके अंदर, कंसीडर कर रहा हूं। इसके सिस्टर ने भी, इसकी सिस्टर की इनकम और इसका भी टैक्स, बस इसने करा क्या है, अब ये दो लाख रुपए क्या लगता है जेन्युइनली अपनी सिस्टर को दे ही दिया होगा इसने, सिर्फ टैक्स बचाने के लिए उसके नाम पे अकाउंट के अंदर डलवाए और फिर एटीएम से निकाल के लिए आया हो। कहानी यही है सारी। यहाँ पे गवर्नमेंट आई, income tax ऑफिसर आए, भाई एक्स पिछली बार तुमने टैक्स भरा था, इस बार तुमने टैक्स नहीं भरा है और टैक्स तुम्हारा बनता है फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, आप टैक्स को पेमेंट करिए। गवर्नमेंट ने बोला, किससे बोला सर गवर्नमेंट ने? मिस्टर एक्स से। एक्स ने बोला सर इस बार ना मैंने जो दो लाख रुपए की इनकम है वो मैंने अपनी बहन जो मेरी सिस्टर है वो विडो है उस बेचारी के नाम पे कर दिया है। अब जो मेरा मकान है उस मकान का किराया मैं नहीं लिया करूंगा, मेरी सिस्टर को दे देते हैं, वो अपना घर चलाएगी। जेन्युइन रीजन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अगर इसको इस तरीके के छूट दे दिया जाए हर कोई यही करेगा, कहीं से भी किसी को भी ट्रांसफर कर देगा, बोलेगा मेरी, कोई बोलेगा बहन है, कोई बोलेगा आ, मेरा ब्रदर है, कोई बोलेगा कुछ और है, अलग अलग इसके सामने एक्सक्यूज आएगा। गवर्नमेंट ने बोला सर आपको टैक्स देना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने कहा आपको टैक्स देना पड़ेगा। सर मिस्टर एक्स अड़ गया और मिस्टर एक्स ने कहा कि भैया मैं टैक्स नहीं दूंगा। ऐसा कौन सा कानून है जहां पे टैक्स देना पड़ता है? अगर मेरी जितनी इनकम है मेरी इनकम पे टैक्स लोगे, ना कि आप दूसरे की इनकम पे भी मैं ही टैक्स जिम्मेदार हूं। तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं जी ये इनकम आपने सिस्टर को दिया है, हमें सही नहीं लग रहा, ये इनकम हम आप में जोड़ देते हैं। बोला ऐसा तो नहीं होगा। और कहीं लॉ बना भी नहीं था, कहीं लॉ बना भी नहीं आया था। ये केस भी आया था एक उन्नीस सौ तिरासी की बात है, केस केस लॉ जब मैं ऑनर्स के सारे करूंगा तो मैं उस पर बताऊंगा। तो उसने बोला ऐसा नहीं होगा। तो उस टाइम पे गवर्नमेंट क्या चाहती है कि इसके सिस्टर, जो इसकी सिस्टर है, इसकी सिस्टर की इनकम को कहां दे दे, जो इसके सिस्टर के पास जा रहा है किसमें जोड़ दिया जाए। तो सर क्लब का मतलब होता है जोड़ना, क्लब का मतलब होता है, ये वो वाला क्लब नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे क्लब का मतलब क्या है, ऐड करना। यानी गवर्नमेंट क्या चाह रही है कि आपकी सिस्टर वाली इनकम जो आप डिस्क्लोज कर रहे हो अपनी सिस्टर वाली इनकम, उस सिस्टर वाली इनकम को हम सिस्टर की नहीं मानेंगे जो आपने ही दी है, उसको हम आप में ही जोड़ के फिर अगर आप में जोड़ देंगे तो फिर से हमारे पास इतनी इनकम जनरेट हो जाएगी। एसएससी एक्स ने बोला कि सर ऐसा नहीं हो सकता, कहीं लॉ में भी नहीं लिखा हुआ। फिर गवर्नमेंट को एक पेज और बढ़ाना पड़ा और गवर्नमेंट तब लेके आई वहां पे सेक्शन 60। बोला चलो इस साल तो बच गए, अगले साल हम आपको सेक्शन भी दिखाएंगे। इस सेक्शन में लिख दिया गया कि अगर आज के बाद कोई भी व्यक्ति, आज के बाद कोई भी व्यक्ति अपनी इनकम किसी नाम पे ट्रांसफर करेगा विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट्स, मतलब सर एसेट्स आपके पास ही है, सिर्फ एफडी आपने अपने नाम पे करा रखा है, उसका ब्याज बोल रहे वो ले रहे हैं, ऐसा नहीं चलेगा। आज के बाद कोई भी इनकम आपने ट्रांसफर किया किसी के पास without transfer of assets, then वो इनकम उसी की मानी जाएगी जिसने वो इनकम ट्रांसफर किया है। तो उसके बाद इंट्रोड्यूस हुआ सेक्शन 60। तो इस चैप्टर का बैकग्राउंड ये है कि जो इनकम बचाने के लिए हम अपने इनकम को क्या करते थे, डिस्ट्रीब्यूट कर देते थे, क्योंकि जितना ज्यादा इनकम होगा सरकार के पास टैक्स उतना ज्यादा आएगा। उसने क्या करा, इनकम कुछ अपने बेटे के नाम, कुछ वाइफ के नाम, कुछ अपने सिस्टर के नाम, कुछ ब्रदर के नाम, ऐसे स्प्रेड करने लग गए। और यही काम नोटबंदी में भी करा था, अगर आप ध्यान दो। अगर जिसके घर में पैसे रहे होंगे तो ढाई ढाई लाख रुपए जमा करने की कोशिश कर रहे थे वो हर किसी में। जिसके घर पे मान लो 10-15 लाख रुपए होगा तो अपने पापा में भी, दादा में भी, मतलब अब सबके अकाउंट में पैसे आ गए थे लगभग लगभग उस टाइम पे। तो यही था कि आप क्या कर रहे थे, पैसे को स्प्रेड कर रहे थे कि गवर्नमेंट पूछे इससे ढाई लाख रुपए भैया तुम्हारे अकाउंट पे कैसे आया, तो आप बोल दो सर ढाई लाख पे तो टैक्स ही नहीं है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट, लेकिन उनको ये नहीं पता था ना कि सरकार डीम्ड भी मान लेती है। तो सेक्शन 60 आया। तो इसका चैप्टर का पर्पस ये है कि अगर आपने इनकम को किसी और को दिया हुआ है, जेन्युइन रीजन अगर हमें लगता है तो ठीक है भैया, नहीं तो वो इनकम आप में ही जोड़ देंगे, आप दे दो उनको, उनको सारी इनकम दे दो आप, हमें मतलब नहीं है, आपके इनकम में जोड़ के और आपसे उसके ऊपर टैक्स वसूल लिया जाएगा। तो सबसे पहले सेक्शन इंट्रोड्यूस हुआ 60। सेक्शन 60 क्या कहता है, वही सामने लिखा हुआ है आपके। सर सेक्शन 60 कहता है कि transfer of income without transfer of assets, मतलब सर मिस्टर एक्स ने मैं एग्जाम्पल ले लेता हूं वही सेम, आप जिसको नोट करना हो नोट। और मैं बताऊं तो ऐसा जब क्वेश्चन आता है ना कि सेक्शन 60 एक्सप्लेन करिए, तो इसके जो थ्योरी है वो तो मैं रीड करा दूंगा, दो लाइन की थ्योरी है कि income transfer without transfer of assets then income will be club in the hand of the transferor not transferee. तो दो तीन लाइन का है, लेकिन आप जो मैं एग्जाम्पल लिख रहा हूं वो एग्जाम्पल भी आप लिख के आ जाएं कि suppose for example mister X has a income, किस किस चीज का इनकम है मिस्टर एक्स का, एक सैलरी इनकम है कितने का, 5 लाख, और एक हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है कितने की, 2 लाख। टोटल इनकम इसकी कितने की है, 7 लाख। आउट ऑफ विच इसने 2 लाख रुपए ट्रांसफर कर दिया किसके, ये 2 लाख रुपए ट्रांसफर कर दिया इसने। तो सर ये जो ट्रांसफर कर रहा है ना इसे बोलेंगे ट्रांसफरर, और जो इसकी सिस्टर है, इसकी जो सिस्टर है और ये सिस्टर जो इनकम ले रही है ये है ट्रांसफरी। तो इसने क्या करा, इसके नाम पे ट्रांसफर कर दिया। तो आप बताइए किसके अंदर इनकम, इनकम जो है ये किसका माना जाएगा, टैक्स के पर्पस के, एक्स का। तो इसका आंसर होगा कि ये जो इनकम क्लब होगा, यानी क्लबिंग जो होगा in the hand, in the hand of बताइए मिस्टर एक्स, नॉट इसके सिस्टर, नॉट हिज. यानी मैं यहाँ पे देखो ज्यादा टाइम मैं क्योंकि कंक्लूड वे में आपको मैं नोट्स के अंदर मैं चीजें डाल दूंगा जिसमें पढ़ लोगे। मैं कोशिश करूंगा एक स्टोरी बना के दे दूं कि एक्स है, एक्स ने अपनी इनकम अपनी विडो सिस्टर के नाम पे ट्रांसफर कर दिया, और आप बताइए कि इसका क्या प्रोविजन होगा, क्या एप्लीकेबिलिटी होगा, तो उस केस में उसमें बताना होगा। तो पहले तो देखिए ये सेक्शन बड़ा सीधा सीधा सेक्शन है और हर सेक्शन के पीछे कहानी है, लॉजिक है कि कैसे हुआ, कैसे बना, जेन्युइन है। ऐसा नहीं कि भाई बन के आगे आप पढ़ने लग गए। पहले किसी ने ऐसा फ्रॉड नहीं किया होगा तो ये सेक्शन नहीं रहा होगा, जब लोगों ने दिमाग लगाया तो ये सेक्शन बन गया। तो बताइए पहले इस सेक्शन में कोई दिक्कत? क्या कहा, income transfer without transfer of assets then income will be club in the hand of transferor. किसके? In the hand of transferor, not transferee. Simple सी बात है, इस सेक्शन की हम बात करें तो पहले यहां तक समझ में आई बात? यहां तक बताइए किसी को कोई दिक्कत है तो इस सेक्शन में, इस सेक्शन में किसी को दिक्कत?
क्लियर है? चलिए सर, इसके बाद, इसके बाद आपको लगता है सरकार एक कानून बनाएगी, उस कानून को तोड़ने के लिए दूसरे लोग दिमाग नहीं लगाएंगे, लगा सकते हैं। यानी एक्स ने सोचा यार यहां पे इसने बोला है इस बार तो मैं टैक्स दे देता हूं। एक्स की सोच देखिए, यानी एक्स परेशान किस बात को लेके था, उस दो लाख की इनकम को। सैलरी था पांच लाख और हाउस प्रॉपर्टी यानी इसके घर से इनकम सर दो लाख, ज्यादा भी हो सकता है, इनफैक्ट मैंने दो ही लिखा, मैं चार भी लिख सकता हूं इसको, मैं एक ही एग्जांपल लेके चल रहा हूं पूरा चैप्टर में तो ताकि समझ में आ जाए। सात लाख रुपए। इसने फिर से क्या करा, ये इनकम अगर दे देता है अपनी सिस्टर को और ये गवर्नमेंट को कहता है सर ऐसा कौन से कानून में लिखा है कि मैं अपनी इनकम किसी और को दे दूं और उसके ऊपर भी मैं टैक्स दूं, तो गवर्नमेंट इसको बोल सकता है सर ये सेक्शन सिक्सटी में लिखा है, आप उसको पढ़ लीजिए और आप सात लाख रुपए पे टैक्स दीजिए। इसने जब सेक्शन सिक्सटी लिखा था तो वहां लिखा था विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट्स, ये बात इसके दिमाग में लग गई। मतलब ये सेक्शन तभी हमें हमारा कुछ बिगाड़ सकता है जब तक मेरे पास एसेट्स है। अगर मैं इनकम भी दे दूं और एसेट्स भी दे दूं तो काम बन जाएगा, फिर तो गवर्नमेंट का ये सेक्शन मेरे ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। इसने क्या करा, बोला भैया ये सेक्शन आपने सही बोला मुझे पढ़ने के लिए, अब मेरा दिमाग चल गया है, अब एक काम करते हैं फटाफट से लेके आओ प्रॉपर्टी का पेपर, और इस मकान का प्रॉपर्टी का पेपर बना दिया। और प्रॉपर्टी का पेपर बनाया और प्रॉपर्टी का पेपर जो था जो इसने बनाया अपनी सिस्टर के नाम पे, वाइफ के नाम पे या ब्रदर के नाम पे, किसी पे के नाम पे कर दिया इसने। लेकिन इसने सोचा एक बार को कि यार अगर मैं प्रॉपर्टी अपने भाई को दे दूं क्या पता कल मिले या ना मिले, सिस्टर को दे दूं तो रिस्क है, मिले या फिर ना मिले। टैक्स प्लानिंग करी और टैक्स प्लानिंग करके इसने बोला ऐसा करता हूं विल के अंदर वसीयत में लिख देता हूं ये प्रॉपर्टी एक साल के लिए, जैसे एक साल खत्म होगा एक नया विल बनाऊंगा, फिर अगले साल के लिए मैं किसी को भी प्रॉपर्टी दूं, क्योंकि मेरे से बोलने आएगा ये इनकम किसकी, भाई पिछले साल मेरे पास थी नहीं मकान, ये तो किसका था ये मकान, उसका, उससे लो टैक्स, यही कहानी बन सकती है। तो इस प्रॉपर्टी को जब ट्रांसफर किया ना तो इसके ऊपर लगा दिया कंडीशन, देख रहे हो इसे डर भी है और इसने अपने डर का समाधान भी किया। अब सर ये जो प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी की जो इनकम है वो चला गया इसके सिस्टर के पास, अब गवर्नमेंट ने बोला, अब इसका टैक्स भरने का फिर से स्टाइल क्या रहा होगा, पुराने वाले स्टाइल पे आ गया सर, सैलरी पांच लाख, टैक्स जीरो, एचपी इसकी सिस्टर ने भरा होगा दो लाख और टैक्स अगेन गवर्नमेंट आई और गवर्नमेंट ने बोला भैया आप तो बावन हजार के आसपास टैक्स देते थे, अब, अब ये क्यों नहीं दे रहे हो? एक्स ने रिप्लाई किया, सर आपका जो सेक्शन साठ है ना वो कहता है आप इनकम सिर्फ दोगे तब मेरे में जुड़ेगा, अब तो मैंने इनकम के साथ साथ एसेट्स भी दे दिया, यानी कहता है अगर आपने इनकम ट्रांसफर किया विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट्स तब मेरे में जोड़ सकते हो, अब तो ना तो मेरा एसेट्स है ना ही मेरा इनकम है, तो कायदे से देखा जाए तो मैं अपने इनकम पे अलग टैक्स दूंगा और मेरी सिस्टर अलग टैक्स देगी, दोनों का टैक्स का अलग अलग कर दिया। जब ऐसा हुआ तो गवर्नमेंट को फिर सोचना पड़ा। अब आप देख रहे हो साफ साफ दिख रहा है इसकी क्या है चालाकी। अब इससे निपटने के लिए गवर्नमेंट फिर से एक सेक्शन ले आएगा, बोला चलो भाई हम आपके लिए एक सेक्शन लेके आते हैं और सेक्शन का नाम है सेक्शन, सेक्शन इकसठ रिवोकेबल ट्रांसफर। के आपने एसेट्स दिया मानते हैं ओके, लेकिन जब उसने डीड पढ़ा बोला एक साल बाद इसी को वापस मिल जाएगा तो भाई दिक्कत है इसमें। बोला जब कभी भी आप, जब कभी भी आप कोई भी एसेट्स किसी के नाम पे ट्रांसफर करोगे और वो रिवोकेबल हो, सर रिवोकेबल का मतलब क्या है, वापस आपको मिल जाए किसी ना किसी शर्तों पे, तो हम मान लेंगे कि वो एसेट्स कभी आपने ट्रांसफर किया ही नहीं और वो इनकम आप में ही टैक्सेबल, यानी वो इनकम जो है वो टैक्सेबल कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से हमारे सेक्शन इकसठ लाया गया ताकि कोई कंडीशन ना कर पाए। अब रिवोकेबल ट्रांसफर जब आया तो उसके साथ साथ कुछ एक्सेप्शन भी आए। वहां पे कहा गया कि सर मैंने अपनी वाइफ के नाम पे ये एसेट ट्रांसफर कर दिया है परमानेंटली। अब बताइए आप रिवोकेबल की बात करते हैं ना, मैंने अपनी वाइफ के नाम पे परमानेंटली ट्रांसफर कर दिया है, अब तो रिवोकेबल नहीं है, अब वाइफ अलग देगी और मैं अलग दूंगा। जब इसने रिवोकेबल ट्रांसफर का किया ना, रिवोकेबल ट्रांसफर का कर दिया, फिर इसने दिमाग लगाया होगा। दिमाग क्या लगाया कि अब सर जो मैं ट्रांसफर करूंगा ना वो मैं करने वाला हूं परमानेंटली, हटाओ टेंशन खत्म करो। लेकिन जैसे एक्स ने क्या किया, अपना घर अपनी वाइफ के नाम पे दे दिया और परमानेंटली दे दिया। income tax वाले बोलते हैं भैया वाइफ को दिया तो पैसे लिए या नहीं लिए, कंसीडरेशन लिया ही नहीं लिया? उसने बोला लिया ना, सौ रुपए लिया। बोला एडुकेट कंसीडरेशन चाहिए, मतलब पर्याप्त जितनी प्रॉपर्टी की फेयर मार्केट वैल्यू है उतनी कंसिडरेशन लोगे तब मानेंगे। तो अगर इसने अपनी वाइफ को कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया है और उसका इनकम भी उसी के नाम पे जा रहा है जो हाउस प्रॉपर्टी से इनकम है, तो ऐसे सिचुएशन में अगर यहाँ पे पैसा है इन्वॉल्व लेन देन में, तो सपोज करो इसकी वाइफ ने इसको दे दिए पूरे पांच करोड़ की प्रॉपर्टी है, पूरे पांच करोड़ रुपए दे दिए, तो इसका मतलब सर इसने क्या करा, सोल्ड कर दिया। कितने का सोल्ड कर दिया, पांच करोड़। जैसे पांच करोड़ का बेचा, लेस क्या हो जाएगा, अभी पीछे चैप्टर पढ़ के आए, मान लो दो करोड़ का है तो क्या देगा ये तीन करोड़ पे कैपिटल गेन दे देगा, गवर्नमेंट यहां से नहीं तो यहां से वसूल लेगी टैक्स। अगर इससे एडुकेट कंसिडरेशन नहीं लिया गया तो साफ साफ पता चल रहा है कि आप फिर से पैसे को, टैक्स को बचाने की कोशिश कर रहे हो। तो बोला गया भैया अगर ऐसा सिचुएशन हुआ ना तो परमानेंट ट्रांसफर किया भी हो तो ये ट्रांसफर हम किसका मानेंगे, ट्रांसफरर का, ना कि ट्रांसफरी का। तो हमेशा किसमें टैक्सेबल हो जाएगा, ट्रांसफरर। सिर्फ सर ये इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं हुआ, हालांकि ये वाला सेक्शन थोड़ा थोड़ा याद करो तो सेक्शन 27 में डीम्ड ओनरशिप में किया हुआ है कि अगर अपनी वाइफ के नाम पे कोई घर ट्रांसफर करता है तो उसकी वाइफ का घर माना ही नहीं जाता डीम्ड, तो वहीं से सेक्शन ये लिया गया, इसलिए इसमें ज्यादा डिटेल नहीं है, डिस्कशन डीम्ड ओनरशिप सेक्शन 27 में इसके डिस्कशन कर ली गई है। लेकिन सर अगर इसकी वाइफ डाइवोर्स हो जाए और फिर परमानेंटली ट्रांसफर कर दे विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन, तो ऐसे सिचुएशन में ये अलग है और उसकी वाइफ अलग है, तो दोनों अलग अलग टैक्स देंगे, किसी का इनकम को जोड़ा नहीं जाएगा, क्लब नहीं किया जाएगा। सेम सन के नाम पे करता है, ओके कोई दिक्कत नहीं है। डॉटर के नाम पे करता है तो ध्यान देना है, माइनर और मैरिड, इसका ध्यान देना है। अगर डॉटर के नाम पे करता है ओके ठीक है, लेकिन अगर मैरिड डॉटर है और वो माइनर है, चाहे कोई भी हो, मैरिड डॉटर है, तो उस केस के अंदर अलग अलग टैक्स देंगे। तो यहां पे ये सारे प्रोविजन के साथ इन्होंने क्या करा, यानी सर अब आप income tax बचा ही नहीं सकते। अगर आपने अपना इनकम किसी और के नाम पे कर दिया और एसेट्स आपके पास ही है तो सेक्शन 60 लग जाएगा। सेक्शन 60 क्या कहता है कि अगर आपने इनकम ट्रांसफर किया without transfer of assets then income will be club in the hand of transferor not transferee. अगर आपने एसेट्स भी ट्रांसफर कर दिया और वहां पे कंडीशन लगा दिया तो उस सिचुएशन में भी ये उसमें होगा। जब कंडीशन की बात करी तो एक्स ने और दिमाग लगाया, बोला भैया कंडीशन और गवर्नमेंट ने भी जब कंडीशन लिखना चालू किया ना, तो कंडीशन में बोला कंडीशन दो तरीके के होते हैं, एक सर्टेन एक अनसर्टेन। दो तरीके की कंडीशन है, एक सर्टेन और एक अनसर्टेन। सर सर्टेन का मतलब जो होना तय है, मैंने बोला अगले साल दिवाली आएगी तो पक्का है, आना है ये, तो ऐसे कंडीशन सर्टेन, इसने सर्टेन के ऊपर बोला। अब किसी व्यक्ति ने, मान लेते हैं एक्स के अलावा मान लेते हैं मिस्टर वाई है, इसने अपने फ्रेंड के नाम पे ट्रांसफर कर दिया, एक्स को देखा, इसने बोला अरे ये ऐसा काम कर रहा है, अपने फ्रेंड के नाम पे ट्रांसफर कर देते हैं, और इसने अपना प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया अपने फ्रेंड के नाम पे। और सर इसने कंडीशन देखो क्या लगाई, इसने विल बनाया और इस पे कंडीशन लगाया। तो कंडीशन लगाने का मतलब है कि जो प्रॉपर्टी इसके फ्रेंड के नाम पे गया वो क्या होगा, वापसी। कंडीशन लगाया कि जब तक मेरा फ्रेंड मैरिज नहीं करता तब तक ये प्रॉपर्टी उसके पास है। ये भी कंडीशन रिवोकेबल तो है कि ये प्रॉपर्टी मेरे को वापस मिलेगा, लेकिन जब तक वो, अगर मान लो इसका फ्रेंड योगी निकला तो, तो भैया इसका तो गया प्रॉपर्टी। तो ये वाला चीज जो इसने पॉइंट बोला ना, ये अनसर्टेन है। तो बोला गया अगर ऐसा ट्रांसफर देखा गया तो भैया दोनों सेपरेट सेपरेट टैक्स भरिए, समझ रहे हो, दोनों सेपरेट सेपरेट। या फिर ऐसा कोई बिल लिख दे टिल डेथ, ये प्रॉपर्टी मैंने इसको दे दिया टिल डेथ, पता चला देने वाला पहले चला गया, हो सकता है पॉसिबिलिटी। तो उसमें हमारा क्या है, रिस्क ज्यादा है। लेकिन डेथ में भी ये हो सकता है, अगर उसको फांसी की सजा मिली हो तो, अगर उसको फांसी की सजा मिली हो तो वो डेट फिक्स है। डेथ हमारा अनसर्टेन है, पक्का नहीं है, लेकिन अगर फांसी की सजा मिली हो तो सर्टेन हो जाता है उस केस में, तो वो भी देखना पड़ेगा। यानी आप जब रिवोकेबल ट्रांसफर किसको बोलोगे, रिवोकेबल ट्रांसफर वो ट्रांसफर है जो आपके पास एग्जैक्ट वापस आ जाएगा, लेकिन जो वापस कब आएगा ये नहीं पता, that is not include in the definition of the revocable transfer. तो अभी तक हमने दो सेक्शन देखे हैं। पहला सेक्शन हमने क्या देखा sir, transfer of income without transfer of assets, definition हम पढ़ लेंगे लेकिन पहले हमें दिमाग में आना चाहिए। दूसरा सेक्शन देखा सर हमने 61 रिवोकेबल ऑफ ट्रांसफर। तो रिवोकेबल ऑफ ट्रांसफर क्या है कि कोई भी व्यक्ति, जैसे मिस्टर एक्स है, इसने अपना प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया सर, और ट्रांसफर कर दिया किसी के भी नाम पे, मान लेते हैं in the name of mister Y with condition, with condition जैसे 25 एक 2024 यानी एक सर्टेन डेट दे दिया, ऐसे कंडीशन के साथ है, तो इस तरीके का जो ट्रांसफर है ये साधारण ट्रांसफर नहीं है, ये रिवोकेबल ट्रांसफर है। तो ऐसे एसेट्स का जो इनकम होगा उसके ऊपर ये टैक्स नहीं भरेगा, किसको भरना पड़ेगा? ट्रांसफरर को करना पड़ेगा। तो रिवोकेबल ट्रांसफर ऑफ एसेट्स, यहाँ पे ये सेक्शन आया निकल के। तो कॉन्सेप्ट क्या चल रहा है? क्लबिंग। क्लबिंग का मतलब क्या होता है? जोड़ना। अगर आपने इनकम को आपने कहीं और जगह पहुँचाया है तो वापस आपके इनकम में वो ऐड कर दिया जाएगा। तो ये दो सेक्शन है, सेक्शन 60 और सेक्शन 61। 61 के अंदर बासठ तिरसठ भी इसी का पार्ट है, लेकिन हमें पढ़ना नहीं है। सेक्शन 62 और सेक्शन 63 भी इसी का पार्ट होता है, लेकिन हमें पढ़ना नहीं है, वो ट्रस्ट वगैरह के ऊपर है, तो वो नॉमिनल सा वो हट चुका है, बहुत पुराना था, वो इरेलीवेंट हो चुका है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन आता है हमारा, पहले दो सेक्शन में किसी को दिक्कत है तो फिर हम अगले सेक्शन में चलें। दो सेक्शन क्लियर है, बस आपको पढ़ के रीडिंग करके लिखना है। सर डीम्ड एसएससी हो जाएगा सर एक बार फिर। नेटवर्क इशू, मेरे पास नेटवर्क ठीक है, एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूं। तो दो जगह income tax की चोरी की जा रही थी, जिसको रोकने के लिए सरकार ने दो सेक्शन लेके आया। पहला सेक्शन, सेक्शन 60। 60 क्या कहता है? आप इनकम किसी को नहीं दे सकते, अगर आपका एसेट्स आपके पास है, इनकम किसी और को देंगे तो वो इनकम आपकी मानी जाएगी। सेक्शन 61, सेक्शन 61 ये क्या कहता है कि अगर आपने एसेट्स भी उसको दे दिया और इनकम भी दे दिया तो हम ये चेक करेंगे कि एसेट्स कहीं आपका रिवोकेबल तो नहीं है। सर रिवोकेबल का मतलब कहीं वो एसेट्स आपको वापसी तो कभी नहीं मिल जाएगा सर्टेन डेट पे, अगर ऐसा हुआ तो फिर से ये इनकम आपकी नहीं मानी जाएगी, ये इनकम मान, सॉरी सामने वाले की नहीं मानी जाएगी, ये इनकम आपकी ही मानी जाएगी। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं पहले यही सेक्शन कराऊँगा, मान के चलो आपके एग्जाम में आ गया ये, ये आ गया, क्या है sir? Clubbing of income minor child. जिसका भी भाई यूटी वगैरह या क्या कहते हैं असाइनमेंट असाइनमेंट में अगर ये चैप्टर आ रहा हो तो इस क्वेश्चन को तो बिल्कुल याद कर लेना, क्योंकि इस चैप्टर के अंदर सिर्फ जो क्वेश्चन बनता है एग्जाम में आने लायक एक ये बनता है, और आप कहीं भी देख लो टेन ईयर वगैरह कहीं भी देखना क्लबिंग ऑफ माइनर चाइल्ड का, तो सीक्वेंस हर पेपर में आता है ये। तो clubbing of income minor child ये क्या है, मान लेते हैं मिस्टर एक्स और मान लो मिसेस एक्स। तो सर कायदे से देखा जाए तो ये दोनों क्या हुए, हस्बैंड वाइफ। अब जब ये हस्बैंड वाइफ है तो इनके बच्चे भी होंगे। मान लेते हैं मिस्टर ए, एक और बच्चा मान लेते हैं मिस बी, एक और बच्चा मान लेते हैं मिस सी। अब आपने देखा होगा कई बार बच्चे के प्लानिंग की, पहले तो प्लानिंग नहीं होता था, लेकिन आज के टाइम पे बच्चों के करियर को लेके प्लानिंग बहुत ज़्यादा किया जाता है। उनको पता है कि इतनी महंगाई हो गई है, जब तक ये अपने टीनेज में आएगा 18-19 में, तो इसे कहीं पढ़ाई लिखाई के लिए अच्छे कोर्स के लिए 18-20 लाख से अगर कम नहीं लगेगा, अच्छे कोर्स की मैं बात कर रहा हूं, अगर करवाते हैं तो 18-20 लाख रुपए खर्च हो जाएंगे। तो पेरेंट्स क्या करते हैं, पेरेंट्स इनके नाम से कुछ पैसा जमा करना चालू कर देते हैं। चाहे उन्होंने क्या करा दिया, एफडी, चाहे उन्होंने क्या ले लिया, इंश्योरेंस, चाहे उन्होंने इनके नाम पे कोई और जगह प्रॉपर्टी ले लिया। अब इन बच्चों की उम्र तो अभी कितनी है सर, 1 साल, 2 साल, 3 साल। अब एफडी कराया 1 करोड़ का, अब 1 करोड़ का एफडी कराया तो साल का 6-7 लाख तो ब्याज आएगा। अगर 6% भी बैंक ब्याज दे रही है आज के टाइम पे एफडी पे, तो कितना ब्याज आएगा? मैं मान लेता हूं 5% दे रही है, ठीक है, तो आपको कितना इनकम मिला? मिस्टर एक्स की इनकम, ये भी वर्किंग है, इसकी इनकम मान लेते हैं 4 लाख रुपए है, और मिसेस एक्स ये भी वर्किंग है, इसकी इनकम 3,50,000। यानी मैंने आपको हर किसी का इनकम का डिटेल दे दिया। अब हुआ ये, ये income tax देने गया, बोला सर 4 लाख रुपए मेरी इनकम पे तो टैक्स लगेगा नहीं। अब इसकी वाइफ income tax देने के लिए जाती अगर, तो बोलती है मेरी तो 3.5 लाख रुपए हैं, आप निकाल लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए, 87 ए आएगा और मुझे टैक्स से रिलीफ दे देगा। और ये इनकम मेरे पति ने मुझे नहीं दिया, मैंने खुद कमाया, मैं नौकरी कर रही हूँ, तो क्या इसमें जोड़ देंगे इसकी पत्नी की इनकम में? नहीं, अलग अलग इनकम है सर।
ये इनकम किसकी है? पांच लाख। सर ये इनकम पांच लाख रुपए इन तीनों के नाम पे जो एफडी है उसकी है पांच लाख। गवर्नमेंट ने कहा ये इनकम पांच लाख, बोला ले लो बच्चों से जाके, मेरी इनकम है नहीं, जो जितनी इनकम मेरी है उसका जिम्मेदार मैं हूं, मेरी वाइफ की इनकम से वो बच्चे की जिम्मेदार। अब बच्चों से पूछा तो भैया बोला पैन कार्ड ही नहीं है, तो इनकम पे टैक्स कहां से देंगे, तो बच्चों से तो वसूल। तो गवर्नमेंट को यहां पे सोचना पड़ गया कि भाई बच्चे के नाम पे ये ऐसे ही कर रहे थे, क्योंकि ये एफडी इनको अपने नाम पे कराना था, यहां पे भी टैक्स की चोरी की जा रही है, एक तरीके से कर सकते हैं। सारा प्रॉपर्टी एकदम माइनर बच्चों के नाम पे ले लिया, सारी इनकम आ रही है बच्चों के नाम पे जा रहा है, और बच्चों के पॉकेट में थोड़ी जाएगा पैसे, पैसे तो उनके पेरेंट्स के पास ही आएगा। सर इस केस के अंदर गवर्नमेंट ने बोला भैया इस पे तो पेरेंट्स को टैक्स देना होगा, इस पे किसको टैक्स देना होगा? पेरेंट्स को टैक्स देना होगा। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि बच्चों को देंगे, तो पेरेंट्स को टैक्स देना होगा। अब पेरेंट्स है दो, अब मान लेते हैं इसकी मम्मी के अकाउंट में पैसे, गवर्नमेंट ने बोला आप पेरेंट्स मदर हो, आप ज्यादा देखभाल करते हो, आपसे टैक्स लेंगे, वो नाराज हो जाएगी, ऐसा कैसे, उसके फादर में जोड़ो, ये मेरी इनकम के ऊपर क्यों कर रहे हो, इसके इनकम को जोड़ दोगे पता चला इतना सारा टैक्स चला जाएगा। फादर में अगर जोड़ दिया जाए तो यहां पे भी नाराजगी हो सकती है सर। यानी अब डिस्प्यूट क्या आ गया कि किसके मान तो गए, लॉ तो आ गया कि ये इनकम जोड़ दिया जाएगा किसमें, पेरेंट्स में, लेकिन डिस्प्यूट क्या आ गया कि कौन से पेरेंट्स में। अगर अकेला ये कमा रहा हो तो, तो इसमें जोड़ दो, ये कुछ बोलेगी नहीं, ये भी कुछ नहीं बोल सकता, लेकिन अब दोनों कमा रहे हैं, तो लॉ को गवर्नमेंट को लेके आना पड़ा और लॉ के अंदर मेंशन करना पड़ा। और गवर्नमेंट ने देखा मेरा फायदा कहाँ है, इनको लड़ने दो, इससे क्या मतलब, मेरा फायदा कहाँ है। तो गवर्नमेंट का फायदा कब होगा, जब उसको टैक्स, और गवर्नमेंट को टैक्स ज्यादा तब मिलेगा जब इनकम, गवर्नमेंट ने कहा हुज टोटल इनकम हायर, मतलब पेरेंट्स के केस में जिसकी टोटल इनकम ज्यादा होगी उसमें ऐड कर दिया जाएगा, ये लॉ में कहा। तो बताइए आप टोटल इनकम किसकी ज्यादा है सर, इसके अकाउंट में जोड़ दिया जाएगा नौ लाख, और नौ लाख पे सत्तासी ए जो ये लेके बैठा था वो खत्म, अब नॉर्मल इसको टैक्स देना पड़ेगा। इन्होंने बहुत अपोज किया कि भाई ऐसा थोड़ी होता है बच्चों के नाम पे, ऐसे तो हम बच्चों के नाम पे एफडी भी ना कराएं, अब बच्चों के करियर को भी ना सोचे, गवर्नमेंट तो बच्चों के करियर से भी खेल रही है। गवर्नमेंट ने कहा चिंता मत करो, हम तुम्हें एग्जेम्पशन देंगे, छूट देंगे। गवर्नमेंट ने कहा कि आपको एग्जेम्पशन दिया जाएगा, आप पूरा का पूरा पांच लाख मत जोड़िए, हम आपको बेनिफिट देंगे। गवर्नमेंट ने कहा आपका पांच लाख रुपए कमाई है ना, तो पांच लाख रुपए पूरा मत ऐड करिए, इसमें से पंद्रह सौ रुपए का एग्जेम्पशन है, बाकी आप चार लाख अट्ठानवे हजार पांच सौ रुपए ऐड कर लीजिए। इनके लड़ने के बाद ये फैसला आया कि आप जब कभी भी अपने बच्चे के इनकम को, कोई भी पेरेंट्स हो, व्हाटएवर आपका एक्स और वाई, मिसेस एक्स, मम्मी हो या पापा हो, कोई भी हो, अगर इनकम को जोड़ रहा हो तो हम आपको थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे रहे हैं, पंद्रह सौ रुपए उस इनकम में से क्या कर लीजिएगा, माइनस करके फिर ऐड करिएगा। ये हमारा सेक्शन टेन का एग्जेम्पशन है। एग्जेम्प्टेड इनकम जब पढ़ोगे ना तो वहां पे आपका आएगा। कब फायदा होता है इसको, मान लो इसके बच्चे का इनकम ही होता हजार रुपए, तो बोलता चल भाई ठीक है हजार है, पंद्रह सौ रुपए एग्जेम्प्ट है तो इसको टैक्सेबल। अब ये पंद्रह सौ महीने का नहीं है, पूरे साल का है। अब ये एक बच्चे का, दो बच्चे का, तीन बच्चे का, ये किसका है, हर एक बच्चे का पंद्रह सौ मिलेगा इसे। अब यहां पे बच्चों की लिमिट दो नहीं है, अगर इसके दस बच्चे हैं और दसों बच्चों की इनकम है, ऐसा नहीं जितने बच्चे हैं सीधा पंद्रह पंद्रह सौ रुपए कर ले तो फिर पता चले बच्चे ही बच्चे हो गए। तो ऐसे सिचुएशन में बोला गया भैया जिसकी इनकम है उसकी इनकम को जब आप क्लब करेंगे तो उसमें से पंद्रह सौ रुपए क्या कर लेना, आप सब्सट्रैक्ट कर लेना। न्यू रिजिम के अंदर बोला भैया न्यू रिजिम में भी ये अलाउड है, माइनस कर सकते हो पंद्रह सौ रुपए वाली बात को। न्यू रिजिम में बोला है दस का हम एग्जाम्पशन नहीं देंगे, न्यू रिजिम में ये बोल दिया गया। कहानी यहीं पे खत्म नहीं हुई। अब हस्बैंड वाइफ की इनकम में देखो ज्यादा फासला नहीं है, कम का फासला है पचास हजार का। क्या पता ओवर टाइम अगली बार इसने कर लिया हो, तो इसकी इनकम आ गई कितनी, मान लेते हैं चार पचास। नेक्स्ट ईयर इसकी इनकम कितनी आ गई, एफडी तो फिक्स रहेगा। अब सवाल आया कि अगर हम इसमें जोड़ें या फिर इसमें जोड़ें, तो बोला गया कि एक बार जिसमें जुड़ गया उसी के अंदर जुड़ गया, फिर ये चाहे घर पे खाली बैठा रहे फर्क नहीं पड़ता, टैक्स तो इसको। लेकिन आप देखो तो यहां पे थोड़ा सा क्या हो गया, भेदभाव तरीके से, मतलब कि एक जस्टिफाई नहीं लग रहा हमें यहाँ पे। गवर्नमेंट ने कहा कि भैया अगर ऐसा लग रहा है ना, क्योंकि अगर ऐसा होता है ना तो वो फटाफट इनकम स्विच करता रहता इनकम में। गवर्नमेंट ने कहा वंस एक बार आपका एडिड हो जाता है, continue year and year basis पे उसी के इनकम में एडिड होता रहेगा। लेकिन अगर ऐसा सिचुएशन जेन्युइन है, अपने असेसिंग ऑफिसर को लेटर लिखिए, उनको बताइए कि अब मेरी इनकम हायर नहीं रही, ये इनकम क्लबिंग करिए उसकी मदर के अंदर, जो कि लॉजिकल है। असेसिंग ऑफिसर को लगता है सही बात बोल रहा है ये, असेसिंग ऑफिसर जिस साल से इसमें जोड़ने लगेगा फिर हर साल किसमें ऐड होने लगेगा, इसकी वाइफ के अंदर। तो यहां पे क्या बन के आया सर, ये अभी कहानी यहां पे खत्म नहीं हुई। अब पेरेंट्स ने एफडी कराया तब तक तो चलता है भैया कि यार मैंने एफडी कराया था, टैक्स चोरी के लिए कराया था, अब मेरे में जोड़ दिया गया, कोई दिक्कत नहीं, चलेगा। हुआ ये डीआईडी सुना है नाम? डांस इंडिया डांस, ठीक है। इनके बच्चों ने डीआईडी में पार्टिसिपेट किया। जब डीआईडी में पार्टिसिपेट किया और उन्होंने प्राइज जीत लिया। एक बच्चे ने केबीसी में पार्टिसिपेट किया, उसने भी प्राइज जीत लिया, ठीक है। अभी हैं बच्चे, क्या ऐसा होता है कि अभी बच्चे हैं और ये पार्टिसिपेट करके प्राइज जीत सकते हैं? जीत सकते हैं, आपने देखा होगा केबीसी में भी पार्टिसिपेट करके इसने जीत लिया। और एक बच्चा अपना खुद वर्क कर रहा है, वैसे कहता है, कहा गया है कि चाइल्ड से लेबर वर्क नहीं करा सकते, लेबर वर्क की बात है, अपना बिजनेस तो कर सकता है। अभी अपना बिजनेस कर रहा है भाई, अपनी दुकान पे खुद काम कर रहा है, इसने अपनी एक कोई दुकान खोली है सर, ये भी कर रहा है। अब गवर्नमेंट ने कहा कि भैया इसने कितना जीता, इसने जीता 20 लाख रुपए, इसने जीता 30 लाख रुपए, और एक बच्चे ने क्या करा, अपना खुद वर्क किया और वहां से कमाया 5 लाख रुपए। कितने इनकम हो गए? 20, 30, 50, 5, 55, और 55 के बाद 5 लाख रुपए इनका पहले से चल ही रहा था, कितने हो गए? 60 लाख। अब 60 लाख किसमें जुड़ेगा? पेरेंट्स में तो जोड़ना पड़ेगा भाई, या तो मदर में जोड़ेंगे या फादर के अंदर जोड़ेंगे। अब पेरेंट्स में जब जोड़ दिया जाएगा इनकम, अगली बार से कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चों को बोलेगा नहीं डीआईडी में जा या केबीसी में जा, या किसी बच्चों को प्रमोट नहीं करेगा कि तू और तू कोई बिजनेस कर, बोलेगा भाई काम तू करेगा, भुगतना हमें पड़ेगा, और वो पैसे मुझे पता है तू देगा नहीं मुझे, पूरी जिंदगी बोलेगा मैंने केबीसी में कमाए थे वो वाले पैसे कहाँ गए मेरे। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे सोचा ये बात तो सही कह रहा है ये। जब गवर्नमेंट को लगा तो गवर्नमेंट ने इसके अंदर डाला एक्सेप्शन, बोला आ, आज के बाद अगर कोई भी बच्चा अपने स्किल से, अपने एबिलिटी से पैसा कमाएगा तो वो इनकम उनके पेरेंट्स में नहीं ऐड होगा, उस इनकम पे टैक्स उस बच्चे को खुद देना होगा। उस बच्चे को उनका पैन कार्ड हो चाहे आधार कार्ड हो, जो भी प्रोसेस हो, उनका एक सर्टिफिकेट माइनर चाइल्ड का बना के उनके बिहाफ पे टैक्स देना पड़ेगा। तो बताओ जब बच्चों को टैक्स देने की बात करी गई और साथ के साथ एक और क्लॉज डाला गया, इन केस ऑफ अगर कोई भी चिल्ड्रन हैंडीकैप है जो कि सेक्शन 80 यू के अंदर डिफाइन है, अगर कोई भी चाइल्ड हैंडीकैप है ऐसे सिचुएशन में उस बच्चे को खुद टैक्स देना है। तो आपको लगेगा यार बच्चा हैंडीकैप है उससे उसी को टैक्स दिलवा रहे हैं, तो बच्चे के ऊपर कुछ ज्यादा ही बर्डन पड़ रहा है, एक तो बच्चा चल फिर नहीं पा रहा है, हैंडीकैप है। तो यहाँ पे आप बताइए, इसने बोला कि बच्चा खुद देगा, तो ये गवर्नमेंट की तरफ से रिलैक्सेशन है या पनिशमेंट है?
रिलैक्सेशन है। बच्चे की इनकम चार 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 लाख है, तीनों में से कोई टैक्स देगा क्या? हैंडीकैप है, नहीं देगा, टैक्स तो बच गया। हर बच्चे का अपना अलग लिमिट है तो टैक्स बच गया। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया है, पनिशमेंट नहीं दिया। हैंडीकैप है, बोला भैया तू हैंडीकैप है, तेरे पेरेंट्स तेरे नाम से एफडी करा रहे हैं, हम मानते हैं, तो अब पेरेंट्स की इनकम में तेरी इनकम नहीं जोड़ेंगे, तेरा इंडिविजुअल काउंट करेंगे। तो जब हम इनकम को इंडिविजुअली काउंट करने लग जाते हैं ना, तो सरकार को income tax कम मिलता है। और ये इसलिए किया गया ताकि प्रमोट हो, पेरेंट्स क्या करे, हैंडीकैप के नाम पे एफडी कराए, ताकि खुदा ना खास्ता पेरेंट्स को कुछ हो जाए तो उसके नाम पे एटलीस्ट एफडी हो या कोई ऐसी इनकम हो जिसकी वजह से वो अपना आगे की जिंदगी अच्छे से चला पाए। तो ये रूल था। यहां पे बात खत्म नहीं हुई। कई बार ऐसा भी हुआ कि जो पेरेंट्स हैं ना और जो बच्चे हैं, कई बार बच्चे क्या होते हैं हमारे, इनके पेरेंट्स ही नहीं है, मान लेते हैं इनके पेरेंट्स डेथ हो जाती है, माइनर चाइल्ड है ये, या किसी रीजन से है ही नहीं इसी के इनके पेरेंट्स, तो ऐसे सिचुएशन में सर इसकी इनकम किसमें क्लब हो? वैसे तो सेक्शन बोलता है कि मम्मी या पापा में जोड़ दो, अब तो ना तो इसके मम्मी है ना ही इसके पापा है, और पापा जब थे एफडी करा के इसके नाम पे गए, पांच करोड़ की एफडी करा दी, हर साल इनकम आ रहा है। अब लॉ तो ये नहीं कह सकता ना कि मम्मी में जोड़ो पापा, मम्मी पापा तो गए, अब इनकम किसके नाम पे है? बच्चे के नाम पे। तो अगर वो इनकम बच्चे को ही बोल दे तू टैक्स देगा, तो सेक्शन को कॉन्ट्राडिक्ट मार गया ये। पहले बोला कि अगर तू खुद स्किल से कमाएगा तब तू टैक्स दियो, अदरवाइज तेरे पेरेंट्स देंगे, सेक्शन ये कहता है। तो भाई तुम्हारे मम्मी पापा नहीं है तो तुम्हारा कोई ना कोई तो गार्जियन होगा जो आपको देख रेख करता होगा, तो वो टैक्स देना उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानी जाएगी, उसकी इनकम में जोड़ दिया जाएगा। तो ये पूरा सेक्शन था हमारा 64 सबसेक्शन 1A। एग्जाम के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार हम रीड भी कर लेंगे थ्योरेटिकल। मैं एक बार कंक्लूड करता हूं इस सेक्शन को। सर सेक्शन क्या कहता है, अगर कोई भी माइनर चाइल्ड की इनकम अर्न करता है तो वो इनकम उनके पेरेंट्स में जोड़ दिया जाता है, पेरेंट्स के हुज एवर इनकम जिसकी हायर होगी उसके इनकम में क्लब कर दिया जाएगा। बट इसके कुछ एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन का है कि अगर वो अपने स्किल से पैसे कमा रहा है, बच्चा अगर हैंडीकैप है तो पेरेंट्स में इनकम क्लब वो उसे खुद इंडिविजुअल देना पड़ेगा। हाँ, जब कभी भी पेरेंट्स के अंदर इनकम ऐड होगा तो ऐसे सिचुएशन में पंद्रह सौ रुपए का पर चाइल्ड डिडक्शन माइनस करने के बाद बैलेंस अमाउंट क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। चलिए एक बार पढ़ भी लेते हैं।
अभी डाउट लेंगे, पहले हम सेक्शन को कंप्लीट कर लें। चलिए सर सेक्शन में पढ़ता जाता हूं। कहता है income, clubbing of income of minor child, section 1A, income of minor child, the income of minor child shall be include in the income of parents. कहता है पेरेंट्स में जोड़ा जाएगा। Where the marriage of his parents, जहां मैरिज हिज पेरेंट्स का है, आपका सब सबस्ट्रेट जहां पे एग्जिस्ट करता है, the income of that parents whose total income excluding the minor child, minor income की छोड़ के जिसका इनकम क्या होगा, ग्रेटर, ग्रेटर का मतलब ज्यादा होगा, उसमें जोड़ दिया जाएगा। Where the married his parents does not subsist, जहां पे कह गया, कहा गया जहां पे माता पिता की शादी हो चुकी है उस केस के अंदर सबसिस्ट का मतलब है, यानी माता पिता जो है वो मैरिड है, उस सिचुएशन के अंदर उसके पेरेंट्स में जिसकी इनकम ज्यादा होगी वहां जोड़ा जाएगा। लेकिन कहता है where the marriage parents does not subsist, मतलब पेरेंट्स की शादी नहीं हुई है अभी, income of parents who maintain the minor child, जिसे मैंने बोला गार्जियन मतलब पेरेंट्स है नहीं, आप उसे गलत तरीके से मत लो, मतलब कि पेरेंट्स है नहीं, पेरेंट्स नहीं है तो उसकी शादी थोड़ी हुई है, जो उसको रख रहा है तो उसकी शादी नहीं हुई किसी से, जरूरी थोड़ी है। तो ऐसे सिचुएशन में आपका जो इसको पालन पोषण कर रहा है उसी के इनकम में जोड़ा जाएगा। दो बातें बताई। However, the following minor child shall not be included in the parents. कुछ ऐसे इनकम है जो कि shall not be include parents में। कब? Income from manual work by the minor child, बच्चा अपने मेहनत से कमा रहा है। Income from activing in, uh, activity involving application his minor specialized knowledge experience के हिसाब से। Where the income minor child once include in the total income, either the parents will continue to be include the total income of the same. मतलब वही बात कह रहा है इस लाइन में, एक बार पेरेंट्स में जुड़ गया लगातार ऐड होता रहेगा। पेरेंट्स आपका subsequent year also unless the assessing officer चेंज नेसेसरी, अगर असेसिंग ऑफिसर मान नहीं जाता तब तक तो उसी में जुड़ता रहेगा। माइनर चाइल्ड, अब माइनर चाइल्ड कहता है minor child include step child, मतलब सौतेला बेटा बेटी भी इसमें हो सकता है, अडॉप्टेड चाइल्ड जो होगा, income of handicap minor child, the income of minor child suffering from disability of natural, या तो नेचर से स्पेसिफाइड सेक्शन 80 यू में जो गिवन है बीमारी की लिस्ट है, 80 यू में ना बीमारी की लिस्ट है, हमने अभी 80 सी 80 डी करा है, जब 80 ई पे आएँगे 80 यू पे आएँगे तो देखेंगे उस लिस्ट की बीमारी में देखा जाए not include the income of either in the parents, such case total income of such child shall be compute separately and the SSC his in the hand. मतलब भैया उसको अलग से ही टैक्स देना पड़ेगा, अलग से ही इनकम का हिसाब किताब रहेगा। नोट, नोट कहता है when the income of the minor child include in the income of parents entire to the exemption, और कितना एग्जेम्पशन, 1500 रुपए ईच चाइल्ड अंडर सेक्शन 1032, ये एग्जेम्पशन अलाउड करता है। हालाँकि न्यू रिजीम कहता है भैया 10 हम नहीं देंगे आपको माइनस करने, लेकिन ये जो पेरेंट्स वाला है, चाइल्ड वाला है, ये करता है। मैं कह रहा हूं कि एग्जाम के अंदर आपका क्वेश्चन लगभग लगभग तय है कि ये पूछा जाएगा आपका, किसी भी फॉर्मेट में पूछा जाए। गार्जियन टैक्स भरेगा। बताइए पहले यहां तक डाउट कोई, यहां तक कोई दिक्कत? हमने अभी तक 3 सेक्शन किया है। सेक्शन 60, 60 क्या कहता है सर? अपने इनकम किसी को मत देना, अगर विदाउट ट्रांसफर ऑफ एसेट्स है तो आप में जुड़ जाएगा। 61 कहता है एसेट्स दे दिया ठीक है मान गए, लेकिन वो एसेट्स वापसी आपको मिलेगा तब भी आप में जुड़ेगा। और सेक्शन 64 ये क्या कहता है कि अगर माइनर चाइल्ड का इनकम है तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि आपको टैक्स पेरेंट्स को देना पड़ेगा। पहले यहां तक बताइए कोई डाउट? यस, ईच चाइल्ड होगा, हर एक चाइल्ड का मिलेगा पंद्रह पंद्रह सौ रुपए। बताइए अगले सेक्शन पे चले, बस एक सेक्शन छोटा सा रह गया, चैप्टर खत्म। डाउट मैं सबका लास्ट में लूंगा। 61 रिपीट कर दो, रिवोकेबल ट्रांसफर है कि आपने अगर कोई एसेट्स किसी के नाम पे ट्रांसफर कर दिया और वो आपको कभी ना कभी फ्यूचर में वापसी मिल जाएगा, तो ऐसे सिचुएशन में वो इनकम आपकी ही मानी जाएगी। आपने एनिमल का नेम एनिमल के नाम कर दे तो प्रॉपर्टी, बच्चा कह रहा है अगर प्रॉपर्टी एनिमल के नाम कर दे तो क्या होगा? अब भाई एनिमल के नाम पे मैंने तो देखा नहीं है, गार्जियन, हाँ तो गार्जियन ही नहीं रहे ना फिर तो, हाँ तो फिर बच्चा अपने आप ही देगा, फिर तो कोई ना कोई तो देखेगा उसको। बताइए डाउट। देखिए एक्सेप्शन केस ना आपके मन में बड़े सारे सवाल आते हैं कि सर ये सेक्शन देखो, कई बार क्या होता है जब हम सेक्शन को पढ़ रहे होते हैं तो अगर सेक्शन हमें समझ में आ जाता है तो हम वो भी चीजें सोचने लग जाते हैं जो कि इस सेक्शन के अंदर कवर्ड नहीं होता। तो सर हर चीजों के एक्सेप्शन है। ऐसा ही एक बार सवाल आया कि मान लीजिए पेरेंट्स माइनर हो और चाइल्ड मेजर हो तो क्या होगा? पेरेंट्स माइनर हो और चाइल्ड मेजर हो, ऐसा पॉसिबल है? नहीं है। <laughs> सिंपल सी बात है, ये चला जाएगा एक्सेप्शन केस में, हर कोई अपना अपना टैक्स देगा। कैसे पॉसिबल हो सकता है? सिंपल सी बात है सर, एक मान लेते हैं सिक्सटी ईयर ओल्ड एक पर्सन है, इसने मैरिज किया एटीन ईयर ओल्ड से। अब जिस लड़की ने मैरिज किया इसके दो ही कंडीशन रहे होंगे, नंबर वन या मजबूरी, नंबर दो पैसा। अब इसने मैरिज कर लिया, अब भाई इस लड़की ने क्या करा, पहले से प्लानिंग कर रखा था, इस लड़की ने लड़के को बुलाया और इसको रातों रात, इसकी उम्र अठारह साल से कम है मान लो, और ये लड़का भी मान लो सत्रह साल। अब जो इस बेचारे साठ साल की उम्र के जो दो बच्चे थे उसकी उम्र बीस बीस साल थी। अब ये क्या हो गए, इस दोनों के बच्चे नहीं बन गए लीगली। आप नेचुरली पे मत जाओ, मैं लीगली की बात कर रहा हूं। सत्रह साल का लड़का था, इसने इससे शादी कर लिया फिर बाद में जाके, ठीक है ना। तो लीगली तो ऐसे सिचुएशन में सर हर जगह एक्सेप्शन है। पढ़ने का सिंपल सा तरीका होता है, कई बार चीजें समझ में आती है, उसमें हम बहुत सारे क्वेश्चन ढूंढते हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन कई सारे सवाल जो है वो साइलेंट ही रह जाता है जिसका जवाब, जैसे बच्चे ने बोला प्रॉपर्टी एनिमल के नाम कर दिया तो क्या होगा। भाई एनिमल के नाम पे प्रॉपर्टी तो मैंने देखा नहीं है, एंटरटेनमेंट है। <laughs> अच्छा एनिमल के नाम पे होता है, अब पता नहीं भैया, मैंने मूवी वगैरह तो देखा नहीं है। ठीक है, अगले सेक्शन पे चले, यहां तक समझ में आ रहा है सबको? सर यहां तक तो बात समझ में आती है और बड़ी आसान सी लगती है कि हमने जो भी प्रॉपर्टी था इधर उधर किया जिसकी वजह से सेक्शन आया। अब बात आ गई बिजनेस के अंदर। बिजनेस के अंदर अगर आपको टैक्स की चोरी करनी हो तो अपने एक्सपेंसेस को बढ़ा दीजिए, एक ही फंडा बचता है। अगर आपका मैं बैलेंस शीट, अगर पी एंड एल की मैं बात करता हूं, आपके सामने एक पी एंड एल रखता हूं, सपोज करो आपके सामने एक प्रॉफिट एंड लॉस है। सर इधर हम लिखते हैं सेल्स, बहुत general profit and loss, sales मान लेते हैं पचास लाख, ठीक है। अब सर यहां पे आएगा निकल के नेट प्रॉफिट, मान लेते हैं हमारा परचेज दस लाख और अदर एक्सपेंस बीस लाख, तो सर कितना निकल के आया, बीस लाख का नेट प्रॉफिट। इसको बीस लाख के ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। अगर कंपनी है तो सीधा तीस परसेंट देना पड़ेगा, पार्टनरशिप फर्म है तब भी तीस परसेंट देना पड़ेगा, यानी बीस लाख पे छह लाख रुपए का टैक्स देना होगा। मैंने तो एक अमाउंट ले लिया। मान लेते हैं ये जो बिजनेस है, अगर कंपनी है तो कंपनी के केस में बिजनेस का मालिक कौन होता है? बिजनेस का मालिक होता है शेयर होल्डर। और आप ये मत समझना कि आपके पास एक शेयर है तो आप मालिक हो, कम से कम आपके पास एक इतना मेजोरिटी शेयर हो जिससे आप कंपनी के डिसीजन को बदल सको। उसके लिए कहा गया लॉ के अंदर, जब आप कंपनी लॉ पढ़ोगे ना तो ये चीजें काम आएगी। कंपनी लॉ के अंदर जब आप वोटिंग राइट पढ़ोगे, आपका एनुअल जनरल मीटिंग जिसमें से एक सवाल पूछा ही जाएगा आपके एग्जाम में, एजीएम के नाम से है, तो वहां पे सवाल पूछा जाता है। तो कंपनी लॉ के अंदर कुछ बच्चों ने तो पेपर दे दिया होगा सेकंड में, तो उनको पता भी होगा सर सवाल तो आता ही है, annual general meeting important chapter है एक। तो सर वहां पे बोला गया कि अगर आपके पास टेन परसेंट वोटिंग राइट है तो आप कंपनी के अंदर कुछ भी चीजें बदल सकते हैं। लेकिन यहां पे लॉ में बोला गया कि आपके पास अगर ट्वेंटी परसेंट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हिस्सा है तो हम ये मानेंगे आप उस ऑर्गेनाइजेशन के किसी भी बात को मनवा सकते हो, इन्फ्लुएंस कर सकते हो। मान लेते हैं मिस्टर एक्स की कहानी है ये, और मिस्टर एक्स के पास ट्वेंटी क्या, इसके पास मान लो फिफ्टी वन परसेंट है, तो मिस ट्वेंटी मिनिमम बोला गया है। अगर जिसके पास भी ट्वेंटी परसेंट होता है उसको एक नाम दे दिया लॉ ने, सब्सटांशियल इंटरेस्ट।
एक नाम दे दिया सब्सटेंशियल इंटरेस्ट, यानी एनी पर्सन होल्ड 20% और मोर, उस पर्सन को हम साधारण पर्सन नहीं बोलेंगे, उसका बोलेंगे इस ऑर्गेनाइजेशन में एक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है। सब्सटेंशियल मतलब मेजोरिटी एक उसका हिस्सा है और उसके हिसाब से वो इन्फ्लुएंस कर सकता है। अब सर ये मिस्टर एक्स की कहानी है, इसका मैं मान लेता हूँ इक्यावन परसेंट है। अब इसकी शादी हो चुकी है। अब इसने क्या करा कि सोचा यार इनकम ज्यादा है, सबसे पहले तो इसने आपको पता होना चाहिए कि अपनी सैलरी भी ये दिखाएगा क्योंकि बिजनेस अलग और ऑनर। इसने बोला इसको कम किया जाए, सैलरी, सैलरी दिखाया इसने पांच लाख, तब भी इनकम बन के आया, अभी भी इसको टैक्स देना है। और मैं मिसेस एक्स की क्वालिफिकेशन बताऊं तो क्वालिफिकेशन फिफ्थ, पांचवी फेल, इसके वाइफ की क्वालिफिकेशन है पांचवी फेल। अगर इसकी क्वालिफिकेशन पांचवी फेल है तो इसकी नौकरी कितने रुपए की मिलेगी आप अंदाजा लगा सकते हो। बहुत अच्छा एक जॉब मिल जाएगा या फिर जॉब मिलना मुश्किल नामुमकिन टाइप का है। इसने क्या करा, बोला यार इनकम को बचाया जाए, एक काम करते हैं, मैं अपनी वाइफ की सैलरी डाल देता हूं और मिसेस एक्स की मैंने यहां सैलरी डाल दिया और सैलरी डाल दिया मैंने यहां पे दस लाख रुपए। बोला यार अब भी पांच लाख रुपए हैं। इसकी वाइफ घर पे रोटियां बना रही है लेकिन सैलरी यहां डल रहा है इसका। अब बोला यार अपनी वाइफ को मैं सेल्स मैनेजर की कमीशन भी दे देता हूं, कमीशन पांच लाख ही दे देते हैं, इनकम क्या कर देते हैं, बात खत्म। अब इसको टैक्स देना पड़ेगा इस प्रॉफिट एंड लॉस के हिसाब से, देखो नहीं देना पड़ेगा। और जो कहानी बताई आपको साफ पता चल रहा है कितना गलत हो रहा है सरकार के साथ हो रहा है। तो गवर्नमेंट के साथ जब गलत होता है तो वो कानूनन तरीके से निपटता है। गवर्नमेंट फिर से सेक्शन 64 का ही एक पार्ट है, जैसे वो वन ए था, इसी तरीके से सेक्शन 64 का। गवर्नमेंट ने कहा भैया यहां पे तो गड़बड़ी है। जब इसका टैक्स निकालने आए बोले भाई ये आपने दस लाख रुपए किसको सैलरी दिया? बोला सर मेरी वाइफ है उसको सैलरी दिया, कमीशन टोटल पंद्रह लाख। बुलाओ क्या करती है वो? तो बोला कुछ नहीं, बिजनेस कर रही है, हमारा सपोर्ट करती है, बहुत अच्छा काम कर रही है बिजनेस के अंदर। और जब income tax ऑफिसर आए तो एक बार फोन करके बुला भी लिया, भाई जल्दी से आ जा, यहाँ बैठना है बस और कुछ नहीं करना।
उसने देखा इसका क्वालिफिकेशन और बात करने के तरीके से, तो उसे लगा कि भाई इसको तो नौकरी मिल ही नहीं सकती और ये यहाँ पंद्रह लाख रुपए सैलरी कमा रही है, तो यहाँ कहीं ना कहीं गड़बड़ी, यानी इसकी सैलरी इसके क्वालिफिकेशन से मैच, अगर मान लेते हैं शी इज चार्टेड अकाउंटेंट तो एक पल को मान सकते थे, बट पांचवी फेल, कोई स्किल नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट ने क्या कहा कि भाई ये किसकी वाइफ, एक्स ने बोला मेरा। अब बोला एक्स अपना आप डिटेल बताओ, क्या आपके पास ट्वेंटी परसेंट शेयर है कंपनी का? उसने बोला जी हाँ है। बोला इसका मतलब आपके पास ट्वेंटी परसेंट से अगर ज्यादा है तो हम मान लेंगे आपका इस कंपनी के अंदर क्या है, सब्सटैंशियल इंटरेस्ट। और ये सब्सटैंशियल इंटरेस्ट होने की वजह से जो इनकम आपकी वाइफ की है पंद्रह लाख रुपए, इस इनकम पे आपकी वाइफ टैक्स नहीं देगी। बोला क्यों सर, ले लीजिए टैक्स, पंद्रह लाख तो टैक्सेबल है। बोला कि इस इनकम पे आपके सैलरी में जोड़ के टैक्स लेंगे हम। यानी अब आपकी सैलरी कितनी बोल रहे थे आप, पांच लाख, पांच लाख बोल के बचना चाहते हो एटी सेवन ए लेके, आपकी सैलरी कितनी मानी जाएगी, और अब हम बीस लाख पे आपसे टैक्स भरे वसूलेंगे, जो कि ऑटोमेटिकली तीस परसेंट के कवर हो जाएगा वो, ठीक है ना। तो लॉ कहता है यहां पे कि अगर किसी भी हस्बैंड और वाइफ, अगर किसी का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है और उसके किसी रिलेटिव को रेम्यूनरेशन, सैलरी बोल रहे हो, कमीशन बोल रहे हो, या एनी काइंड ऑफ पेमेंट दिया जा रहा है जो कि उस रिलेटिव के, वैसे तो हस्बैंड वाइफ की बात है यहाँ पे, रिलेटिव मत लिखना, अगर अपनी वाइफ को दे रहा है स्पाउस, बेसिकली वर्ड है स्पाउस, तो अगर वाइफ को दे रहा है या हस्बैंड, ऐसा भी तो हो सकता है वाइफ ने अपने हस्बैंड को यहाँ पे लगा दिया हो, तो ऐसे सिचुएशन में वो सैलरी इनकम, वो सारा कमीशन, वो परक्विजिट्स किसमें क्लब कर दिया जाएगा, उसके हस्बैंड के अंदर, और उसको टैक्स देना पड़ेगा। सर अगर मैं मान लो मैं बोलूं कि इसके हस्बैंड की भी क्वालिफिकेशन सेकंड फेल है, तो इसका हस्बैंड भी सेकंड फेल है, तो भैया हस्बैंड के पास शेयर है वो ले सकता है, वाइफ के पास तो शेयर, पहला कंडीशन। अब जब ये कंडीशन आया तो थोड़ा सा ये पेचीदा बना कंडीशन, और थोड़ा सा पेचीदा क्या बना इसके अंदर, इसने कहा अब भाई गवर्नमेंट को थोड़ा घुमाया जाए।
ये इसका पी एंड एल और इसका मैं शेयर कैपिटल बोलता हूं। सर शेयर कैपिटल जो है इसका है मान लेते हैं पांच लाख का, जिसमें से दो लाख रुपए होल्ड कर लिए। किसने होल्ड कर लिए? मिस्टर एक्स ने। और एक लाख रुपए होल्ड कर लिए मिसेस एक्स ने। अब ये जो है वो है फिफ्थ फेल, अब इसको सेकंड फेल बना देते हैं। सेकंड फेल, दोनों की क्वालिफिकेशन इतनी अच्छी खासी है नहीं। यहां पे सेल्स मान लेते हैं बीस लाख और यहां पे परचेज मान लेते हैं पांच लाख का। अब दोनों की क्वाल, अब एक लाख का मतलब कितने परसेंट होल्ड हो गए इसके पास, और दो लाख का मतलब कितने परसेंट, यानी अब दोनों का ही सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, हस्बैंड का भी और वाइफ का, दोनों का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है। यहां पे मिस्टर एक्स की सैलरी इसने रख लिया दस लाख और मिसेस एक्स की सैलरी रख लिया इसने पांच लाख और इनकम कर दिया। अब समस्या ये आई कि अब किसकी इनकम किसमें जोड़े, कि दोनों डायरेक्टर हैं, दोनों का ही सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, और ये काम किया इसलिए गया प्लानिंग के साथ कि टैक्स को बचाया जा सके, क्योंकि एक का पांच लाख का जीरो कर दिया, एक दस पे कितना दे देगा, पांच लाख रुपए तक थोड़ा बहुत देगा, कम देगा, वैसे बीस पे ज्यादा बनेगा। सर अगर एक्स भी क्वालिफाई ना हो तो बता दिया, अभी अभी देखते जाते हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क रेज हो जाता है, सर अब किसकी इनकम किसमें जोड़े या दोनों अलग अलग देगा? दोनों अलग अलग तब हम अलाउड करेंगे जब जेन्युइन केस हो। लेकिन आपको लग रहा है साफ साफ कि क्या ये जेन्युइन केस है? नहीं है। यहाँ पे पर्पस क्या है? टैक्स की चोरी करना, टैक्स को बचाना। गवर्नमेंट ने यहाँ पे उसी सेक्शन को आगे ले जाते हुए बातें बोली कि सर अगर किसी एक का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है और उसने अपनी वाइफ को अगर वहां पे ज्वाइन करवाया है, सैलरी दिया जा रहा है, उसके क्वालिफिकेशन से मैच नहीं है, तब तो उसके हस्बैंड में जोड़ देंगे, लेकिन उसकी वाइफ का क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग तो दोनों अलग अलग देंगे। यहां पे जिसकी इनकम ज्यादा होगी, जिसकी इनकम ज्यादा होगी, सर इनकम कौन सी? Total income, total other income other than salary, यानी सैलरी को छोड़कर जिसकी इनकम ज्यादा होगी उसके इनकम में ऐड कर दिया जाएगा। सपोज करो मिस्टर एक्स का एचपी का इनकम हमारा दो लाख है और मिसेस एक्स का भी एचपी का इनकम एक लाख है। अब टोटल इनकम ज्यादा किसकी है?
एक्स की। हमें इस सैलरी को कंसीडर नहीं करना, मतलब सैलरी को छोड़कर जो ज्यादा इनकम है उसके अंदर क्लब कर दिया जाएगा और उसके हिसाब से यहाँ पे टैक्सेबल कर दिया जाएगा उसके इनकम पे, यानी जिसका सब्सटैंशियल इंटरेस्ट हुआ। भाई एसएससी भी थोड़ी चुप रहेगा। एसएससी ने बोला देखो अब मैं बताता हूँ सब्सटैंशियल इंटरेस्ट की डेफिनेशन। सर मेरी सेल्स पचास लाख, एक्सपेंस दस लाख, मैंने बोला सैलरी और इसको कर देते हैं हम सपोज तीस लाख, सैलरी पाँच लाख और सैलरी दस लाख, ये एक्स की और ये मिसेस एक्स की। जो शेयर है कंपनी का वो है दस लाख रुपए का। दस लाख में से पचास हजार लिए मिस्टर एक्स ने, कितने परसेंट हुआ? दस लाख का पचास। अपने फादर को दिलवाया दो लाख, अपनी मदर को दिलवाया एक लाख, तो टोटल इसके पास हो गए। इसकी वाइफ ने अपने पास रखा एक लाख और वाइफ ने अपने फादर को दिलवा दिया दो लाख, अपने ब्रदर को दिलवा दिया तीन लाख। टोटल कितने हो गए यहाँ पे? चार पचास, और यहाँ पे कितने हो गए? पांच, तीन दो पांच और एक छह, तो पचास हजार कर देते हैं, यहाँ टू फिफ्टी कर देते हैं, ठीक है। टोटल यहाँ पे हो गए। अब मुझे बताइए क्या एक्स, मिसेस एक्स या मिस्टर एक्स किसी के पास ट्वेंटी परसेंट है? मिस्टर एक्स और मिसेस के एस, इसके पास तो सर, और इसके पास कुछ इन्होंने इस तरीके से चालाकी दिखाई। अब इसका सब्सटैंशियल इंटरेस्ट तो है नहीं, और सैलरी भी ये ले रहे हैं, टैक्स की भी चोरी कर रहे हैं। गवर्नमेंट फिर से इसके अंदर आगे और लाइन लिखती है, सब्सटैंशियल इंटरेस्ट मीन के या तो वो एसएससी होल्ड करता हो ट्वेंटी परसेंट या उसका कोई भी रिलेटिव। अगर उसका रिलेटिव भी कोई होल्ड कर रहा हो तो मान लेंगे वो सारे शेयर आपके पास ही है और उसको ऐड करके हम सब्सटैंशियल इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, और जैसा ही आपका सब्सटैंशियल इंटरेस्ट होगा, जिसकी इनकम ज्यादा होगी उसके अंदर क्या कर देंगे, इसको ऐड कर देंगे, उसकी इनकम में क्या करेंगे। बोला अच्छा सर रिलेटिव में जोड़ोगे, यानी ये वाला हमारा लॉजिक फेल कर दिया। अगली बार क्या करा इसने, एक लाख एक्स ने रखा और वाई ने एक लाख रखा, बाकी बाहर आउटसाइडर है, हमें नहीं पता। एक लाख एक्स ने रखा और एक लाख वाई ने, या फिर 1.5 मान लेते हैं, 1.5। अब एक्स की होल्डिंग कितने परसेंट है? 10 परसेंट। और मिसेस वाई है, सॉरी मिसेस एक्स की होल्डिंग कितनी है? अलग अलग। अब तो सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इनका है नहीं और ना ही इसके रिलेटिव के पास भी है, तो क्या होगा अब? तो बोला लॉ ने कि भैया मियाँ बीबी यानी हस्बैंड वाइफ, आप भी तो आपस में रिलेटिव ही हो, आप दोनों के क्लब कर दिया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा। यानी हस्बैंड के लिए वाइफ रिलेटिव, वाइफ के लिए, यानी आप दोनों का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट अब बन रहा है और इसके हिसाब से हम आपका इनकम का ट्रीटमेंट करेंगे। यानी इस वाले एग्जाम्पल में अगर देखा जाए ना तो इसका कितना शेयर है सर? 45 तो है और इसकी वाइफ का भी इसमें जुड़ जाएगा एक लाख, तो इसका शेयर हो गया पांच लाख पचास हजार, दैट इज फिफ्टी फाइव परसेंट अगर शेयर निकालने की बात हुई तो। टोटल ओवरऑल इस हम कॉन्सेप्ट को देखें तो कहता क्या है कि अगर किसी भी बिजनेस, किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर उसने अपने स्पाउस को सैलरी, रेम्यूनरेशन कुछ भी दे रहा है, तो अगर आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो आपकी इनकम में उसको क्लब किया जाएगा। दोनों का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो दोनों में से जिसका भी ज्यादा इनकम होगा, सैलरी वाली इनकम को छोड़ करके उसके अंदर क्लब कर दिया जाएगा। सब्सटेंशियल इंटरेस्ट में सिर्फ आपके पास शेयर होना जरूरी नहीं है, हस्बैंड और वाइफ का दोनों का तो जोड़ा ही जाएगा, साथ के साथ अगर आपके रिलेटिव के हैं उसको भी जोड़ा जाएगा। सर यहाँ पे रिलेटिव की भी डेफिनेशन जाननी बहुत जरूरी है, रिलेटिव में कौन आता है? तो सर ब्लड रिलेशन की बात करा गया, वाइफ के साइड से जो वाइफ के ब्लड रिलेशन में, यानी इसके ब्रदर हो गए, इसके सिस्टर हो गए, और जो यहाँ पे आपका एक्स है इसके रिलेटिव, रिलेटिव में तो देखा जाए तो मिस्टर एक्स की जो मदर है इसके भी रिलेटिव लगी अल्टीमेटली देखा जाए, और इसकी मदर इसके भी रिलेटिव लगी, तो ऐसा नहीं है ब्लड रिलेशन काउंट होगा यहाँ पे रिलेटिव में। जब हम अदर सोर्स करेंगे ना तब रिलेटिव का डेफिनेशन देखेंगे कि किस किस को जब गिफ्ट दिया जाता है रिलेटिव से नॉन रिलेटिव से, तब देखेंगे कि वहां पे क्या कॉन्सेप्ट है। तो ओवरऑल ये बातें चली इस सेक्शन के अंदर। एक बार इस सेक्शन को हम पढ़ लेते हैं क्या कहता है। चलिए सर 6412 कहता है payment of salary, commission etcetera spouse, यानी हस्बैंड वाइफ किसी के लिए पेमेंट किया जाए। क्या कहता है? If an individual has a substantial interest, ध्यान दीजिए ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। सब्सटेंशियल इंटरेस्ट का मतलब holding equity share company carrying at least 20% और वोटिंग पावर नॉन कंपनी में कंसर्न एंटायर्ड एटलीस्ट, और अगर पार्टनरशिप है, अगर इंडिविजुअल है तो वहां पे भी 20% हुआ तो अलग। हिमसेल्फ या herself, more of his her relative taken together, मतलब ब्रैकेट में जो बातें कही गई है तो जो बातें मैं समझा रहा था 20% होना चाहिए और उसके अंदर उसके रिलेटिव को भी इंक्लूड करके रखा गया है। In a concern then any payment by way of salary, commission, fee, any other form remuneration, किसी और फॉर्म में दिया जाएगा by the concern, the spouse of that individual will be club with the income of individual. For example, एक एग्जांपल है, mister X substantial interest A B company के अंदर, the company pay ten thousand rupees to Mrs X as a commission order secured by her for company, मतलब उसने ऑर्डर सिक्योर्ड किया है, this amount will be include in the income of Mr. X, however the provision not apply. कहता है this provision will not apply where the spouse receive salary, commission etcetera आपका virtue of the his और हर टेक्निकल प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से होगा, तो इंक्लूड नहीं होगा, नहीं होगा। बच्चे कह रहे हैं सर थ्योरी का नोट देखो टेन ईयर के अंदर मैंने सारा दे रखा है, मैं वहीं से पढ़ रहा हूँ, ठीक है, पहली बात। और दूसरी बात, आपको ये पीडीएफ फॉर्मेट में भी मिल जाता है ये सारा क्लास नोट, तो आप वहां से, वैसे तो मैं कहूँगा कि टेन ईयर के अंदर है तो आप टेन ईयर ले लीजिए, जिससे कि ठीक रहेगा। उसके अंदर भी मैंने जो थ्योरी है आप बुक में देखेंगे तो थोड़ा लेंदी है, लेकिन उसके अंदर मैंने इतना लिखा है कि एग्जाम के लिए सफिशिएंट हो। लेकिन हाँ याद रखिएगा, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे बच्चे पढ़ते हैं तो हर कोई ऐसा लिख के आएगा तो एग्जामिनर को लगेगा यार ये कहीं ना कहीं एक जैसा। तो आप बीच में थोड़ा सा आंसर को मॉड्यूल अपने हिसाब से करिए। जैसे इसमें एग्जाम्पल कुछ और दे रखा है, आप एक्स के जगह पे ए बी सी डी लिख सकते हैं, अमाउंट चेंज कर सकते हो। तो ये मॉड्यूल मतलब करते रहना है आपको अल्टर अपने एग्जामिनेशन आंसर में।
Where both husband and wife, जहां दोनों सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होगा concern, both are receipt remuneration, salary, commission etcetera from such concern, then the remuneration received will be included in the income spouse whose total income excluding remuneration income is more. तो जो बातें मैंने बताई है, सिंपल सी बात कि भैया वही सारी बातें आपको यहाँ पे थ्योरी में लिखी हुई मिलेगी। तो आपको अगर मेरी कहानी याद है तो थ्योरी आप इजीली पढ़ोगे तो समझ में भी आ जाएगा और लिख भी पाओगे। इसके बाद यहां तक हमारे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर खत्म होता है। इसके अंदर कुछ एक सेक्शन है कि सन्स वाइफ, सन्स वाइफ का मतलब है कि ससुर ने अपने बेटे की, मतलब कि फादर ने अपने बेटे की वाइफ के नाम पे कोई इनकम दे दिया, या कई बार क्या होता है हस्बैंड ने अपनी वाइफ को पैसे दे दिया, ले भाई पैसे ले, उसकी वाइफ ने उस पैसे से बिजनेस कर लिया। अब जब उस पैसे से उसने बिजनेस किया तो वहां से पैसे भी कमाए, और उसकी वाइफ ने एक जो बिजनेस किया वो ऐसे नहीं किया कि उतने पैसे से किया, अगर उसी पैसे से बिजनेस किए जा रहे हैं उसकी वाइफ के द्वारा तो सारा इनकम उसके हस्बैंड में क्लब होगा, उसका इनकम भी कुछ उसकी वाइफ ने और भी मिला दिया। तो एक छोटा सा सेक्शन है इसके अंदर, पहले यहां तक देख लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट वही था माइनर चाइल्ड वाला। किसी को कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं। बिल्कुल ये चैप्टर बच्चे पूछ रहे हैं पूरा थ्योरी है, इसमें कोई भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं है। लेकिन हाँ, ये जब हम निकालेंगे इंडिविजुअल असेसमेंट यानी टोटल इनकम निकालेंगे तो उसके बीच में ये पॉइंट डाल देगा। आपने देखा होगा पहले भी क्वेश्चन में आ गया अदर सोर्स से इनकम है तो, या फिर कुछ चाइल्ड का इनकम आएगा तो बीच में आ सकता है। बाकी ये पूरा थियोरेटिकल है, ऐसा कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन है ही नहीं।